समादरियं दर्शक बिन पुरुषोत्तम मास माहत्मेको प्रभचन स्रिंखालामा यहारू सब माहार देग स्वागत एबं अभिबादन। आमीले ही जो अध्याय अठारको कथासार प्रस्तुत गरेका थियों जहां सुदेव दमपतेलाई पुरुषोत्तम भगवानले मरेगो छरा बचाई दियेका प्रसंगा आयेका थियों आज अध्याय उन्नाइश हो कथासार प्रस्तुत गर्ने छों आउनुस यहरूं यह सध्याय मक्य कस्ता विशाय बस्तु रहने छन। नईमी शारने छेत्रमा रिशीहरुको रिशीहरुले सुतन्नामा पहुराणिक समक्ष अरको प्रश्न राख दै भने। जो सुधे ब्रामानले पहिले संतान्चाईन भन्नुबायको र पशे आपने बचं विपरित मरेको छ्रा बचाउन भैको कार्ण के हो भनेर सुधे का थिये भगवान पुरिशत्तम भगवान सीत तव भगवानले की भन्नुबायो त्योपने सुन्ना चाहां छो। तेस पसी सुतनामा पवराणिक तत सम्मंधी प्रसंगलाई सम्जना गर्दे बंदे होनांच, सुदे ब्रामाण को एसकरिशिम को प्रश्ण सुने पछी पुर्षत्तम भगवान ले खुशी हो दे बननो भाई। ये ब्रामाण देफ्ता, तिमी ले जे गर्यों तेस तो अरुकसाई ले गर्ना सकताई न। तेस तै तिमरो जुन कामले मा खुशी भएं त्यो तिमी जान दाई न। मिरो प्यारो पुर्षत्तम मैना पर्खरे आयर गए। तेस मैनामा पुत्रसोक्मा डुबेका तिमी दंपतिले जसरी मिरो उपासना गर्यों तेसाई बाटामा एती खुशी भएं कि असंबब भन्दा असंबब कामपनी संबन्न हो न पोग्यों। एता पुधन एस मैनामा कसाईले भगवान को नामा एके दिन मात्रपनी प्रतगर्श बने। उसले सबै किसिम गोपा बटा मुक्तवै बयकुंटर लोक्मा गायरा बश्न पाउँछ। तरह ती मिलेता एक मैना समा निराहर रहर प्रतगर्यों। मैना दिन समा पानी पर्यों। तेसे बादा तिम्रों प्रत्यक दिन स्नान भयो। यशरी मैना दिन समा प्रत्यक दिन आकास स्नान होन पुगयो। जुन एक दिन पनी खंडीत होन पाएन। तेस्ताई उपवास्मा पनी खंडित होना पाए ना, सोग सागर्म डूबे का तीमेहरू बाट ये शरी था नपाई कना मैना देन समा एपचित तवर पुर्शुत्तम मैना को उपासना होना पोगियो, येस्तो किशिम को पुन्य उनाई कुराशित पनी तुला ना होना सकताई धुन्दू कारीले साथ दिनिस्वा भगवान को नाम मा उपवास बस्ता तेथी ठूल पापीले तो मुक्ति पाये का थिये, जब उप पंच पातक को भागी थियो, अर्थात उसले पंच पातक गरे को थियो, तिमेले तब पुरा मैना पर उपवास बसर प्रता कर्यों, ये उप मैना को पिशेस्ता नहीं तेश्ताईचा, सानई पुन्य गरेपने धेरे पुन्य मिल्चा, तिमेले पुन्य नहीं धेरे गरेगा थो। अगी ब्रह्माजीले तूलोमा बेदमा बताये का सबय किशिम का पुर्षत्तम मैना को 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 पुर्ष पुजीयो भने त्यसको फल बड़ी होनच, तेसेले तिमी हर्त रहले धन्य होन पुगेका छो, किनकी पुर्षोत्तम मैना मा कठीन ब्रता गर्यों, मनुष्य जीवन पायर पने पुर्षोत्तम मैना मा एकई दिन पनी पुर्षोत्तम भगवान को उपाचना गर्येन भने आगरा छा कि एस मैना को तीस दिन मा एकई दिन मात्र भाय बने उपाचना गर्नु पर्षा, जसले उपाचना गर्षा उँ मेरो प्रिये बन्च र सबय किश्मको द्धुखत निभाणा गर्न सहयोग पुर्याउँ छू, एदी भने र पुर्षोत्तम भगवान गलूर मा आमा बाबू र भगवान को शेवाबा मन लगाऊ न थाले, शेलागर न थाले, एवा मृतले बर्षों भी तेओ, उनिवरले प्रतिवी तलमा रहे र भगवान को प्रसाथ को रुब्मा मिले को सबय किश्मको सुख बोग गरे, मरे पशे पनी उत्तम लोक मा गई र बशन ल प्रतिको शेवाबा न लागें। यहां निराहार र रहर अर्था भोको प्यरले उपाशना गरन पर्षा बनने जुन कुरा आयेको तेओ पनी प्रतिको लक्षाण आले बुझन परने हुन्छा किना कि रिशिमोनी हरूद बिम्बमा मा बोल्चान भोको रहनु पर्षा बनन को अर्था पेड भोको बनने हुए ना मन भोको हुनु पर्षा बनने हो पेड भोको तो भय बने हुन्छा न भय बने हुन्छा अज भोको हुनु मान न हुनु न उत्तम हुन्छा किना कि भोको पेड बात कर्म पुरा हुना गार हुन्छा र कर्म पुरा न भय बसे फल भगवात भग्ति को भूख, भगमान ले दिखाया का बाटमा हिन्नि भोख, शेवा को भोख परहीत को भोख, परौ पकार को भोख, यस्ते ही यस्ते ही भोख तरह बिडी बिडंबना भाई दिये को कि भने राजा भाई पसी दिड़धन्वाले संपत्य को उन्मादमा परी भगवान ले देखामनु भाई को परहेत्र परोपकार सम्मन्दी काम बिरिशेर संपत्य को दुरूपय गर्नतिर लागे। तेसले तिने सुगदेव छोराले सुगा को रूप मा आयर सचेद गराय का हुन किना मने संतान बने को आपने विस्तारों। आपने अमसबात जन्मे को पत्नी को माध्यम बात आपने पुनर जन्मा हुने भयकाले पत्नी लाए भारिया भनिये को जाया भनिये को। जशल्य जन्मदória नया समसार देखाये, तेने बावprem आमझे को संतान को परम कर्तप्ब्ब्रया हो सानै संतान को रक्षागरना बावन आमझे को ठुलन भाई पसी बावन आमझे को रक्षागरना संतान को कर्तप्ब्रया भग्मान किष्णा दी पनी तेस्ते गरेगा थी, आपना सुरक्ष्य गरना आपनी सक्षम थिये, तेथी हुदा आपुदाई पनी लोग लाई बुजाओना, लोग लाई संदेश दिना, पित्री धर्म को संदेश बुजाओना, उनले मामा कम्सा को अत्या चारवाड बचाओ जन्मना साथ आपुलाई गोकूल लगी दिना बाबु वसुदेप संदेश आगराग गरे का थी, यकुरा कम्सा सिता गप्य रुपा राकी दिना, गप्य राकी दिना कम्सा लाई नवन्ना, आमा देवगे सिता पनी आगराग गरे का थी, जब उनी ठूलो भय, तेस्वजी कम्सा सुर्लाई समावत पारेरा, सर्व पर्थम बाबु आमाको बंधन तोर्ण पोगे का थी, शुका देवली पनी येस्ते गरी, बाबु ले बाटो बिरावना लागे, आमा पनी तेसे गोज जाल्मा पर्ना लागें, किन हमने पति को जुन हालत होंच, पत्नी ले पनी त पति ले पनी प्राप्तफ गर्ष, पति ले गरी को पुन्य पत्न ले पनी प्राप्ता होंच, पति र पत्नी बने गा extremा प्रोब म!! आतमे क्रोब मा येवटे हों, बहितिक मंत्र को सक्ति ले विभाह मंधप मैं उन्होरी बिश्त येस्तो किसिम गो सम्मंद गांशी देए ग जुन गाठो पाईये रुप मात्र भौतिक किसिम को हुँँच, अध्यात्मिक रुप मात्र अलोग किक हुँँच, जह ले जन्म जन्मांतर सम्मको सम्मंद जोन्ने काम गर्छा। दिड़ धन्मा राजाला ये सरी पूर्व जन्मको ब्यली बिस्तार लगायरा मार्शी बालमी केले बने। महराज बीदी बिदान येस्तो शा। तेसेले आजे ही देखी आपनो मनलाई सत कर्ममा लगानो शा। तपाईला जन्म भवतिक संपत्य प्राप्त भगवान को प्रसाद हो प्रसाद एकले खाना हुँँदाई बाडे राखानो पर्छा। अन्येधा प्रसाद दुरुपए होन्छा रदेव दन्र लाग्षा मृत्यु बिगरिन्छा। पहले जे रपनो भाइको थेओ अले तैसेगो फल उभभग गरदे होना हुँँचा, अले जे रपन हुँचा और को जीबन मा तैसेगल भगनो पर्ने हुँचा, तैसेगले संपत्तिले परहीत्र परोपकार समंदिक्काम मा लगायरा जीबन सार्थक पार्ण उष। अएले मेरो मद्यान न स्नान को ब्यला होने लागे हुन। सरयु नजीतीर जाने विचार गर्येगुछु ब्यदा पाऊं। महर्शी बालमिकी बाट इसरी आपनों पूर्वा जन्मको बिस्तार सुने पची राजा दिड़ा धन्वाले बिनम्रत्ता प्रुवक थप प्रश्ण गर्ना लागे। आधने दर्शक में यस अध्याको मटा मठी कथासार इने हुन। इप्रस्ण बाट हामे नीमन संदेश पाउन। पईलो संदेश यह हो कि जस्तो भायपनी र जा भायपनी कर्म संस्कार बोग नहीं पर्श। पईलो जिये रोपिय को होन्छ और तेही फल पाइंच और जिये रोपिय पाइंच पशित्य पाइंच तेसली भविश्य सुद्रोस्त भविश्य नविग्रियोस्त बन्यत चाहाना गर्ने मानिसली बविश्यमा पाहिने फल्को बने विचार गरनों परने हुँँचा और स्वत कर्म मा ध्यान देनों परने हुँचा किने कि स्वत कर्म को फल स्वत कर्म ने हुँचा स्वत किसिम कही हुँचा और स्वत कर्म को फल तेहते किसिम कही हुँचा तेसेले वविश्यमा स्वत कर्म को प्रतिफल मिलोस बनने उद्धिश्य राहनी मांचेले पहले देखिने स्वत कर्म गरने तरफ द्यान दिनू परने होंचा एस प्रसंगले देखो पहले संदेश यह नहीं हो दोस्रो संदेश को कूरुश त्यों किये बने जय जती संपति प्रापत भवयको अद्धियो और वहले विद्धिश्य व O अफूला मतरे पगारे खाने एक किशिम को प्रबर्वती लाए दर्म साहत राण है ले चौरी को संग्या देको चौरी को संप्त्य को अभगोग जस्तो हुंचा बनेको. और आफुले पनी, भगवान को प्रसात्थाने रा खाननोपवर्छा, कीनकी तेख बगवान को केद ये चैनल इनि प्रकृति को माली प्रकृति को सुनचाल. एक दाना अननपनी फाल दैने ना याउटा दाना फन पनी पन पनी प्रसंग को साथ है आजयाला विदा चाहंचू अस्ता विदा दिनुस नमस्कार हुआ हुआ है